यह कहानी दिलही विश्व विध्यालिया के कॉलेज कैंपस में हुई घटना के बारे में हैं। मानो या ना मानो लेकिन इस कमपास में मुझे भूत प्रेथ होने के कई सारे किस्से सुन को मिल रही हैं। इसी ही एक घटना के बारे में मैं आज आपको बताता हूं। कॉलेज हॉस्टल के रूम नंबर 91 के एक छात्र निकुंज बताते हैं कि कुछ दिन पहले एक रात को जब मैं सो रहा था तो अचानक जोर से भयानत आवाजे सुनाई देने लगी और उसी आवाज के करन में जाग उठा और मैंने अपने चारों और देखा लेकिन कुछ न थी था मुझे लगा कि हवा के कारण खिडकी या दर्वाजा आवाज कर रही हैं वही पर मुझे रूम में किसी के चलने की आवाज सुनाई दी और साथ में यह भी महसूस हुआ कि कोई अपने नाखून खिडकी पे गिस रहा है जब मैंने दुसरे दी यह बात की जाज करवाई तो मालुम पड़ा की नौ साल पहले एक चात्र अरुन ने आत्म हत्या की थी और तब से लेकर आज तक उसकी आत्मा इसी रूम में गुम रही है और इस बात की प्रिष्टी कई चात्रों ने की है ऐसी ही एक दुसरी घटना यह घटना सन 1998 की उसी होस्टल की है और यह बात क जानकारी उसी कॉलेज के एक ग्रूप ने बताई थी अभिजीत करके एक विध्यार्थी उसे एक कुट्टे को अपने रूम में पाल रखा था लेकिन कुछ कारण से उस कुट्टे की मौत हो गई ही अभिजीत उस कुट्टे को लेकर पांस के जंगल में दफनाने के लिए या वापस आकार अपने रूम में जाकर सो गया या फिर कभी उठा ही नहीं। अभिजीत की मौत कैसे हुई वो आज भी के रहस्य है। ऐसी ही रहस्यमाई घटना के कारण उस कॉलेज के छत्रों में दर बेट गया है। और ऐसी ही सत्य घटनाएं उस कॉलेज में बार-बार होती रहती है। दिल्ली विश्व विद्याले के उतर दिशा की और करीबन दो किलोमीटर दूर इंद्रप्रस्त एक लेडीज कॉलेज है। कुछ समय पहले कॉलेज की एक विद्यातिनी सोनल मजाक मजाक में आत्माओं को बुलाती है। सिक्के के जरीए वो आत्मा आतो जाती है, लेकिन दो-तीन दिन तक वो आत्मा रूम से निकलने का नाम नहीं लेती। सोनल के करन वो आत्मा कई छात्रों को हिरान परेशान करती है बाद में सोनल उस आत्मा से माफी मांगती है कि वो वमहा से चली जाए माफी मांगने के दो दिन बाद वो आत्मा वंही से खुद वापस चली जाती है लेकिन सोनल की हरकत के करन उसे कॉलेज से निकला दिया जाता है ऐसे ही जो लोग रात को देर तक पढ़ाई करते हैं उसे कभी ना कभी भूतों का सामना करना ही पढ़ता है उन सभी को ऐसी ही अद्रस्य शक्ती के होने का एहसास होता रहता है